हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
श्रुति एक बड़ी कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर थी। उसके अंडर कई एम्प्लॉयज काम करते थे। कम उम्र में इतनी अच्छी पोस्ट हासिल होने के कारण ऑफिस में सभी उसकी बहुत इज्जत करते थे। एक रोज जब वो अपने कैबिन में काम कर रही होती है, तभी आशीष नाम का एक हैंडसम सा एम्प्लॉय उसके कैबिन में आता है, जिसे देखते ही श्रुति की नजरें उस पर टिक सी जाती हैं।
गुड मॉर्निंग बॉस, मैं आशीष। दो दिन पहले ही मेरा ट्रांसफ़र यहाँ हुआ है, तो आज से मैं असिस्टेंट मैनेजर के तौर पर आपको रिपोर्ट किया करूँगा।
मिस्टर आशीष, आपको पता है आप बहुत हैंडसम दिखते हैं।
जी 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 मतलब?
कोई मतलब नहीं, मजाक था। ये कल की मीटिंग की कुछ फाइल्स हैं, इन्हें गुप्ता जी के साथ बैठकर डिस्कस कर लेना।
जी बिल्कुल। वैसे बॉस आपको पता है आपकी आंखें बहुत सुंदर हैं, बिल्कुल किसी परी की तरह।
मतलब अब आप अपनी बॉस के साथ फ्लर्ट करेंगे मिस्टर आशीष?
अ, ब- बिल्कुल भी नहीं बॉस, वो तो मैं आपको बस कॉम्प्लीमेंट दे रहा था। अ, वो वो मैं ये फाइल्स लेकर जाता हूँ।
आशीष झट से फाइल उठाकर वहां से चला जाता है और श्रुति उसे देखती ही रह जाती है और उसके जाते ही अपने दिल पर हाथ रखकर खुद से कहती है,
What's wrong with me? मैं उसे ऐसे क्यों देख रही थी? शायद वो मुझे अच्छा लगा इसीलिए। ओहो, मैं इतना क्यों सोच रही हूँ? कितना काम पड़ा है, इन बातों के लिए वक्त नहीं है। Shruti, focus on your work.
खुद को समझाकर श्रुति अपने काम में लग जाती है। आशीष एक खुश मिजाज और लोगों के बीच जल्दी घुलने मिलने वाला इंसान था। एक रोज मीटिंग में उसकी अच्छी प्रेजेंटेशन को देखकर श्रुति उसकी बहुत तारीफ करती है, साथ ही उससे हैंडशेक भी करती है। मीटिंग के बाद आशीष का दोस्त आर्यन उसके कंधे पर हाथ रखकर उससे कहता है,
क्या बात है, बॉस तो तेरी तारीफ करते हुए थक नहीं रही थी। कसम से यार, काश तेरी जगह मैं होता तो मेरी तारीफ में भी बॉस चंद सब कहती।
हाँ तो तारीफ के लिए पहले मेहनत तो कर घोंचू। वैसे जब बॉस ने मुझसे हाथ मिलाया ना, कसम से करंट सा लग गया।
ओ भाई साहब, कहीं तू अपनी बॉस पे फिदा तो नहीं हो रहा? संभाल अपने आप को, बॉस बहुत पहुंची हुई चीज है।
इतना बोलकर आर्यन अचानक से चुप हो जाता है क्योंकि उसे सामने से श्रुति आती हुई दिखाई पड़ जाती है। लेकिन इस बात से अनजान आशीष अपनी बात कहने लगता है।
ओ बॉस पहुंची हुई चीज है तो मैं भी कुछ कम नहीं। और फिर देख, प्यार तो प्यार होता है ना, वो तो किसी से भी हो सकता है। और आर्यन सच कहूँ ना तो मुझे बॉस बहुत सुलझी और समझदार लगती है। हाँ वो अलग बात है कि जब बिगड़ती है तो सबकी खटिया खड़ी कर देती है, लेकिन उनके जैसी कोई मेरी जिंदगी में आ जाए ना तो लाइफ बन जाए।
आ, अरे चुप हो जा, ये सब बात करने का कोई समय है क्या? चल यहाँ से।
तू तो ऐसे डर रहा है जैसे मेरे पीछे बॉस खड़ी होकर तुझे घूर रही हो।
हाँ हाँ वही तो।
क्या वही तो।
तभी आशीष के कंधे पर श्रुति हाथ रखते हुए कहती है,
मिस्टर आशीष, मेरे कैबिन में आइए राइट now.
ब, बॉस आ, आप साले बताया क्यों नहीं?
कुत्ते इशारे तो कर रहा था, तू समझ कहाँ रहा था बेटा। अभी तारीफ सुनी है तो अब जाकर गालियाँ सुनियो।
मिस्टर आशीष,
ये ये यस बॉस, आया बॉस।
आशीष धीरे धीरे श्रुति के कैबिन में पहुंचता है तो श्रुति का गुस्सा देख उसकी बोलती ही बंद हो जाती है। वो कुछ कह ही नहीं पाता। कैबिन के बाहर खड़ा आर्यन दरवाजे पर कान लगाकर उनकी बातें सुनने की कोशिश करता है। कुछ देर बाद अचानक से दरवाजा खुलता है और दरवाजे से लगे होने के कारण आर्यन भी धड़ाम से गिरता है और आशीष लाल गाल लिए बिना कुछ बोले फट से अपने कैबिन में चला जाता है। समय बीतता है और दिन आता है आशीष संग श्रुति की शादी का। एक बहुत बड़े मैरिज हॉल में दोनों शादी के जोड़े में खड़े होते हैं और ऑफिस के सभी कलीग्स आकर उन्हें बधाइयां दे रहे होते हैं। तभी हाथ में लिफाफा लिए आर्यन स्टेज पर आता है और आशीष को पकड़ाते हुए कहता है,
बधाई हो साले, बॉस बनी तेरी बीबी। ओ अब तो तू ऑफिस में भी सब तुझे सर कहेंगे। पर यार उस दिन ऐसा क्या हुआ जो बॉस तुझसे शादी करने के तैयार हो गई?
पूछ मत, वो दिन मेरी जिंदगी का सबसे मस्त दिन था। जैसे ही मैं कैबिन में गया, बॉस मेरी तरफ गुस्से में आई। मुझे लगा अब जोर का चांटा मेरे गाल पर आने ही वाला है कि तभी उन्होंने मुझे गले लगाकर कहा,
पसंद करने लगी हूँ, तुम शादी करोगे मुझसे?
बॉस ये?
इस वक्त बॉस नहीं, एक लड़की है जो एक लड़के को पसंद करती है और उसे अपने दिल की बात कह रही है।
हाँ मैं भी तो पसंद करता हूँ तुम्हें, पर कैसे कहूँ। बस मेरे मन की हो रही थी तो मैंने बॉस को भी गले लगा लिया।
अरे बॉस बॉस बोलना बंद कर, अब बीवी बोलने की आदत डाल ले। सही है यार, अब मैं भी बॉस के पति का दोस्त हूँ।
इस तरह आशीष की बॉस ही उसकी बीवी बन जाती है। लेकिन क्या इससे आशीष की जिंदगी में कुछ बदलने वाला था? आइए देखते हैं। एक रोज जब श्रुति कैबिन में अपनी पीए से बात कर रही होती है, तभी आशीष वहां अचानक से आकर कहता है,
ये फाइल मैंने कंप्लीट कर दी है, तुम चेक कर लो एक बार।
सर आप आइए ना, बॉस मैं थोड़ी देर में आती हूँ।
मैंने तो तुम्हें जाने को नहीं कहा, और मिस्टर आशीष बिना नॉक के आप कैबिन में घुसे चले आ रहे हैं क्यों?
वो मैंने सोचा तुम अकेली होगी तो।
तुम मिस्टर आशीष, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ, पर हम ऑफिस में हैं, घर पर नहीं। और मिस रिया, आप दोनों एक ही पोस्ट पर हैं, तो आप मिस्टर आशीष को वैसे ही बुलाइए जैसे अब तक बुलाती थी। Is that clear?
Yes boss.
Yes boss.
तभी श्रुति की पीए वहां से चली जाती है और कैबिन में हुई बात की चुगली पूरे स्टाफ में कर देती है।
तभी उसका दोस्त उस पीए से बात करते हुए कहता है।
बताओ बेचारे आशीष की तो हालत ही खराब हो गई, धोबी का कुत्ता बन गया, ना घर का रहा ना घाट का रहा, क्योंकि घर पे तो बीवी वैसे ही अपने पति को उंगलियों पर नचाती है और आशीष बेचारा तो ऑफिस में भी बीवी कम बॉस से सुननी पड़ती है बेचारे को।
हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो।
उसी शाम घर आने पर आशीष सोफे पर पसर जाता है तो श्रुति कहती है,
फैल तो ऐसे रहे हो जैसे ऑफिस से नहीं पहाड़ तोड़ कर आए हो, सीधे बैठो ना।
हाँ हाँ ठीक है, अभी घर में तो बॉस मत बनो। हाँ।
अरे ताने क्यों दे रहे हो?
ओहो, ताने तो तुम मुझे दे रही थी अपनी उस पीए के सामने, पता है पूरा स्टाफ कह रहा होगा, बताओ पति की इज्जत ही नहीं है ऑफिस में।
अरे तुम्हें क्या लेना देना उनकी बातों से, और तुम भी तो ऑफिस में मुझे तुम कहकर बात कर रहे थे। देखो जी, मैं नहीं चाहती ऑफिस में लोगों के दिमाग में ये आए कि तुम मेरे पति हो तो मैं तुम पर सख्ती नहीं करूंगी। मेरे लिए ऑफिस में तुम भी बाकी एम्प्लॉय के जैसे ही हो, तुम्हें मेरे पति होने के कारण कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलने वाली।
यार ऐसा क्यों महसूस हो रहा है कि बॉस को बीवी बनाकर गलती हो गई।
छोड़ो ना वो सब, मैं तुम्हारे लिए रात को बढ़िया खाना बनाऊंगी।
इतना कहकर वो कमरे में चली जाती है। रात को श्रुति का बनाया खाना कुछ ज्यादा ही खाने की वजह से अगले दिन आशीष का पेट खराब हो जाता है और श्रुति ऑफिस के लिए निकल ही रही होती है कि तभी बाथरूम से अपना पेट पकड़े आशीष आता है।
तुम अभी तक तैयार क्यों नहीं हुए?
अरे यार दस्त लग गए हैं मुझे, मैं नहीं जा रहा कहीं।
अरे तुम जानते हो ना, बिना इन्फॉर्म किए छुट्टी लेने पर एक दिन की सैलरी कट होती है।
क्यों कटेगी? अरे मेरा पेट खराब तुम्हारा बना हुआ खाना खाकर हुआ है।
खाना तो मैंने बनाया था, लेकिन ठूस ठूस कर तो तुमने खाया था। अच्छा खाना देखते ही कढ़ाई पर कूद पड़ते हो।
अरे भगवान, यहाँ पेट की बैंड बजी पड़ी है, रह रहकर भूचाल आ रहा है, रहम करो मुझ पर।
देखो पत्नी तो रहम कर लेगी, लेकिन बॉस रहम नहीं करेगी। और फिर बॉस का पति ऐसे कंपनी के रूल तोड़ेगा तो बाकी के एम्प्लॉय तो कंप्लेन करेंगे ही ना। चलो मैं चलती हूँ, सैलरी तो कट होनी ही है तुम्हारी।
हाँ हाँ, यहाँ जिंदगी की कटी पड़ी है, इस बीवी कम बॉस को सैलरी कट करने की पड़ी है। हे भगवान, सोचा था बीवी बनेगी तो मजे होंगे, ठाठ होंगे, लेकिन ये नहीं पता था कि इस तरह वाट भी लगेगी। आए मेरा पेट।
बेचारा आशीष पेट पकड़े बाथरूम की ओर भागता है। तो दोस्तों, बॉस बनी बीवी की हमारी ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं।
ऋषभ और इशिका अपनी मर्जी से कोर्ट मैरिज कर लेते हैं और दोनों ऋषभ के घर जाते हैं, जहां ऋषभ की मां निशा और पिता दर्शन होते हैं और दोनों को हाथ पकड़े हुए आता देखकर निशा बोलती है।
ऋषु कहाँ था बेटा?
और तूने ये सामने वाली चुड़ैल की बेटी का हाथ क्यों पकड़ा हुआ है?
माँ पापा, मैं और इशिका एक दूसरे से प्यार करते हैं, इसीलिए हमने शादी कर ली है।
ये सुनकर तो जैसे निशा की दुनिया ही हिल जाती है और वो गुस्से में बोलती है,
अपनी जुबान को लगाम दे नालायक, तुझे प्यार भी हुआ तो किससे? उस चुड़ैल कामनी की बेटी से जो मुझे फूटी आंख नहीं भाती। मैं इस शादी को नहीं मानती। ए लड़की, निकल जा यहाँ से।
कैसी बातें करती हो निशा, सुना नहीं तुमने, बच्चों ने शादी कर ली है। हाँ, हमारी मर्जी के खिलाफ जरूर गए हैं, लेकिन इस बेचारी का क्या कसूर?
कसूर ये है कि ये कामिनी की बेटी है, उस कामिनी की जिससे मैं नफरत करती हूँ। मैं इसे अपनी बहू कैसे मान लूँ?
सासू माँ बस कीजिए, जितनी नफरत आप मेरी माँ से करती है ना, उससे कहीं ज्यादा नफरत मेरी माँ आपसे करती है। फिर भी मैं उनके खिलाफ खड़ी हूँ क्योंकि मुझे ऋषभ से बहुत प्यार है, मैं उसके बिना नहीं रह सकती।
निशा, जो भी हो, पर अब इशिका हमारी बहू है। भलाई इसी में है कि हम इन्हें अपना आशीर्वाद दे दें।
जो आपको ठीक लगे वो करिए, पर मैं बेमन से इन्हें अपना आशीर्वाद नहीं दे सकती, समझे आप?
इतना कहकर वो गुस्से में वहां से चली जाती है और दर्शन निशा की जगह खुद उन दोनों की आरती करता है और दोनों उसके पैर छूकर घर के अंदर आते हैं। ऐसे ही दिन बीतते हैं और इशिका एक बहू होने के नाते अपने ससुराल को अच्छे से संभालती है, लेकिन निशा उससे सीधे मुंह बात नहीं करती और बात बात पर उसे सुनाया भी करती। ऐसे ही एक दिन इशिका किचन में सफाई कर रही थी, तभी उसके हाथ से एक प्लेट गिरकर टूट जाती है और वो उसे उठाने लगती है। तभी वहां निशा आकर बोलती है,
बहुत बढ़िया, तेरी माँ ने तो तुझे तोड़फोड़ करना ही सिखाया है, जब देखो चीजों का सत्यानाश करती रहती है।
गलती से टूट गया सासू माँ, नया ला दूंगी।
नया ला दूंगी? ये अकड़ किसको दिखा रही है? मुझे अपने घर में तेरी ये अकड़ नहीं चाहिए, समझी?
इतना कहकर वो किचन से बाहर चली जाती है और कुछ ही देर में जब इशिका हॉल में बैठी मैगजीन पढ़ रही होती है, तभी उसकी माँ कामिनी वहां आती है और उसे देखकर इशिका बोलती है,
माँ आप आइए ना, अंदर आइए। आप यहाँ आई, इसका मतलब आपने मुझे माफ कर दिया ना, अब आप मुझसे नाराज नहीं हो ना?
नाराज तो मैं तुझसे बहुत थी, पर कहते हैं ना, माँ की अपने बच्चों से नाराजगी पल भर की होती है, तो बस तुझे देखने चली आई।
मैं बहुत खुश हूँ माँ कि आप यहाँ आई। बैठिए ना, मैं आपके लिए कुछ लेकर आती हूँ।
वो इतना बोलती ही है कि तभी निशा अपने कमरे से बाहर आती हुई बोलती है,
अरे ओ चुड़ैल की बेटी, तुझे कहा था ना मैंने कि मेरी चाय मेरे कमरे में भिजवा दियो, फिर क्या हुआ चाय का? ओहो, ये मेरे घर कौन आया है, झगड़ालू कामिनी?
ना ना निशा, ध्यान से देख, तेरी समधन आई है।
हाँ हाँ, अब जबरदस्ती रिश्ता जोड़ ही लिया है तो क्या कर सकते हैं। मैं तो अपने बेटे ऋषभ की वजह से मजबूर हूँ, वरना तुझे और तेरी इस बेटी को तो मैं अपने घर के आसपास भी ना भटकने दूं।
उसकी बातें सुनकर कामिनी को बहुत गुस्सा आता है और वो कुछ बोलने ही वाली होती है कि तभी इशिका उसका हाथ पकड़ते हुए धीरे से बोलती है,
माँ प्लीज कोई जवाब मत देना, बात को बढ़ाने से क्या होगा, आप शांत हो जाइए बस।
वही तो बात है ना निशा, तेरे चाहने से तो सब कुछ नहीं होगा। अच्छा बेटा, अब मैं चलती हूँ। वो क्या है ना, तुझे देखने आई थी सो देख लिया, अब फालतू लोगों के मुंह क्या लगना।
इतना कहकर वो चली जाती है। निशा और कामिनी एक ही मोहल्ले में आमने सामने रहती थी, लेकिन एक दूसरे से उनकी बिल्कुल नहीं बनती थी। लेकिन उनके बच्चे यानी इशिका और ऋषभ एक दूसरे से प्यार कर बैठे। वो जानते थे कि उनकी माएँ उनके रिश्ते के लिए कभी नहीं मानेगी, इसलिए उन लोगों ने कोर्ट मैरिज कर ली। शादी के बाद इशिका की माँ कामिनी तो अपनी नाराजगी छोड़ देती है, लेकिन निशा ऐसा नहीं करती, इसीलिए वो अपना गुस्सा इशिका पर ही निकालती रहती थी। ऐसे ही एक दिन इशिका सबके लिए खाने में गाजर का हलवा बनाती है, जिसे खाते ही निशा बोलती है,
उस चुड़ैल ने तुझे यहाँ मुझे मारने के लिए भेजा है ना? क्या इस हलवे में तूने चीनी डाली है या चीनी में हलवा?
माँ, हलवा इतना मीठा तो नहीं है, ठीक ही बना है।
हाँ भगवान, कम मिठाई डाला है बहू ने, मैं भी तो खा रहा हूँ, फिर तुम्हें क्या दिक्कत हो रही है?
अच्छा, तो मतलब मैं पागल हूँ जो फालतू में झूठ बोलूंगी, है ना?
ऐसी बात नहीं है, लेकिन हर बात पर तुम बहू को इतना बुरा भला कहने क्यों लगती हो?
हाँ माँ, जब से इशिका यहाँ आई है ऐसा लगता है आप उससे ऐसे बात करती हो जैसे उस पर अपना कोई गुस्सा निकाल रही हो।
अरे इतनी ही परेशानी है तो चली जाए ना अपनी माँ के घर, और तू भी चला जा। तुझ जैसे बेटे की मुझे कोई जरूरत नहीं है, समझा?
इतना कहकर वो हलवे की कटोरी को फेंककर वहां से चली जाती है और अगले दिन इशिका अपनी माँ के घर जाकर उसे सब कुछ बताती है। तो कामिनी बोलती है,
ये निशा कैसी औरत है, भला इतना कठोर भी कोई होता है क्या? देख बेटा, तू इतना परेशान मत हो, मेरे घर के दरवाजे तेरे लिए हमेशा खुले हैं। रोज रोज की काय काय से तो अच्छा है कि तू अलग ही हो जाए।
नहीं माँ, मैं ऋषभ को सासू माँ से अलग नहीं करना चाहती। मुझे कोई ऐसा तरीका सोचना होगा जिससे हम उस घर में भी रहें और कलेश भी ना हो।
अच्छा, फिर तो तू एक काम कर, इधर आ, बताती हूँ।
इसके बाद कामिनी इशिका के कान में कुछ बोलती है और अगले ही दिन इशिका अपना और ऋषभ का सारा सामान पैक करके हॉल में आती है और ये सब देखकर दर्शन बोलता है,
बहू, तूने अपनी सास की बातों को दिल से लगा लिया क्या?
जो ऐसे घर छोड़कर जा रही है?
देख रहे हो ना, ये लड़की तो बस इसी दिन का इंतजार कर रही थी। जाने दो इसे जहाँ जाना है, मुझे इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता।
सासू माँ, कौन कहाँ जा रहा है? हम तो ऊपर वाले कमरे में शिफ्ट हो रहे हैं एक किराएदार के तौर पर, ताकि सासू माँ आपको मुझसे कोई शिकायत ना रहे।
ये क्या नौटंकी लगा रखी है? ये चुड़ैल की बेटी, घर से जाना है तो जा, फालतू की बकवास मत कर।
मैं सच कह रही हूँ सासू माँ। चलिए ऋषभ जी अपने किराए के मकान में।
इतना कहकर वो ऋषभ के साथ ऊपर चली जाती है और ऐसे ही निशा की बहू अपने ही ससुराल में किराएदार बनकर रहने लगती है और ना ही वो घर का कोई काम करती और ना ही निशा से ज्यादा बातचीत करती। ऐसे ही एक दिन कुछ पड़ोसनें निशा के घर आती है और बोलती है,
निशा, मैंने सुना है तेरी बहू और कोई नहीं बल्कि कामिनी की बेटी है, पर कामिनी से तो तेरा छत्तीस का आंकड़ा था ना।
अरे तू क्यों गड़े मुर्दे उखाड़ रही है? निशा, तू हमें बहू से मिलवाना।
तुम दोनों तो ऐसे बोल रही हो जैसे तुमने उसे देखा ही नहीं है। अरे गली में हमेशा मटकती तो रहती थी, अब शादी के बाद क्या अलग दिखेगी?
इतने में ही इशिका ऊपर से आती है और उसके हाथ में कुछ पैसे होते हैं। उसे देखकर पड़ोसन बोलती है,
लो बहू तो खुद ही नीचे आ गई।
नमस्ते आंटी जी, कैसे हैं आप दोनों? अरे आप यहाँ तक आई है तो थोड़ा और मेरे घर तक भी चलिए ना। अरे बहू, कैसी बातें कर रही है, हम तेरे घर पर ही तो आए हैं। अच्छा अच्छा, मुझे लगता है तू अपने कमरे में आने की बात कर रही है, है ना? नहीं आंटी जी, मेरा घर तो ऊपर वाले फ्लोर पर है, ये तो मकान मालिक का घर है। अरे मैं तो भूल ही गई कि मैं किस काम आई थी। ये लीजिए इस महीने का किराया।
इतना कहकर वो पैसे निशा के आगे रखी टेबल पर रख देती है और ये सब देखकर वो पड़ोसनें हैरान हो जाती है। तभी इशिका बोलती है,
अच्छा अब मैं चलती हूँ, वो क्या है ना कि गैस पर कुछ चढ़ा कर आई हूँ, आप लोग आइएगा जरूर। हाँ।
ये क्या था निशा, तेरी बहू किराएदार कब बन गई? और कामिनी को ये बात पता है क्या?
ओह, ये तो होना ही था। निशा ने इशिका को कभी दिल से अपनी बहू माना ही नहीं था। अच्छा हुआ कि इशिका ने समझदारी दिखाई और वो घर छोड़कर नहीं गई, वरना निशा तो अपने बेटे का चेहरा देखने के लिए भी तरस जाती।
तुम दोनों का हो गया हो तो निकलो यहाँ से।
उसके इतना कहते ही दोनों पड़ोसनें मुंह बनाकर वहां से चली जाती है और उनकी कही बातें निशा के कानों में गूंजती रहती है। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं और वो अपने बेटे बहू को आते जाते तो देखा करती थी, लेकिन उनसे कभी बात नहीं किया करती थी। एक दिन कामिनी निशा के घर आती है और उसे बोलती है,
इशिका बेटा, इशिका।
आइए बहन जी, बैठिए ना।
ना भाई साहब, मैं आप लोगों से नहीं, आपकी किराएदार बहू से मिलने आई हूँ।
माँ, आप क्या हुआ?
कुछ नहीं, वो आज तेरा जन्मदिन था तो घर में कुछ मीठा बनाया था, वही देने आई थी।
बहू, आज तुम्हारा जन्मदिन है, तुमने बताया नहीं।
क्यों, आप लोग किराएदारों का भी जन्मदिन मनाते हो क्या? नहीं ना, तो आपको बताकर क्या ही करती।
ये सब सुनकर निशा से छुप नहीं रहा जाता और वो बोलती है,
बस बहू, जो तू मुझे समझाना चाहती थी मैं समझ गई। मैंने तुझे बहू नहीं माना और कामनी की दुश्मनी के चलते मैं तुझे हमेशा सुनाती रही, तुझसे प्यार से बात नहीं की। लेकिन तू इस घर से जाने की जगह यहाँ किराएदार बन के रही ताकि मेरा बेटा मेरी आंखों के सामने रहे। मुझे माफ कर दे बहू।
अरे बस बस सासू माँ, आप मुझे डांटते हुए ही अच्छी लगती हैं, माफी मांगते हुए नहीं।
इतना कहकर वो अपनी सास के गले लग जाती है और इशिका अपने ससुराल में खुशी खुशी रहने लगती है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।